टर्म वन की तैयारी क्या तुम्हारी पूरी हो चुकी है? क्योंकि COMMERCE BABA की टर्म वन की तैयारी तो पूरी हो चुकी है। यहां तुम देख रहे हो मैंने यारी को हाईलाइट किया हुआ है। यहां पे टर्म वन में तुम्हारी और मेरी यारी काम में आएगी। मैंने तुम्हारे लिए पूरा कंटेंट तैयार करके रखा हुआ है। क्या twenty days pledge पूरा तैयार है? जी हां, टर्म वन की तैयारी के अंदर twenty days pledge पूरा अवेलेबल है। क्या नोट्स पूरे अवेलेबल हैं? जी हां। क्या सैंपल पेपर्स अवेलेबल हैं? बिल्कुल। क्या गेस्ट पेपर्स अवेलेबल हैं? जी हां, जिस दिन गेस्ट पेपर आएंगे तुम्हें सबसे पहले मिल जाएंगे। क्या मैं उसके अंदर तुम्हारे लिए वर्कशॉप लेके आने वाला हूं? जी हां। अगर टर्म वन की तैयारी में तुम मेरे साथ हो, तुम COMMERCE BABA के साथ हो, ये यारी फॉलो करना चाहते हो, मैंने तुम्हें डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे के रखा है और कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे के रखा है। आ जाओ, मिलके तैयारी करेंगे, जहां ऑलरेडी तुम्हारा पूरा twenty days pledge available है, साथ साथ में तुम्हारे नोट्स अवेलेबल हैं, सैंपल पेपर्स अवेलेबल हैं और जो गेस्ट पेपर आएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट आएंगे और तुम्हें वर्कशॉप अटेंड करने को मिलेगी, that too completely free of cost, so that exam से एक रात पहले जो तुम्हारी एंजाइटी होती है वो कंप्लीटली खत्म हो जाए, क्योंकि तुम मेरे साथ बैठे रहोगे live. Accounts, economics, business studies के एग्जाम की एक रात पहले मेरे साथ तुम बैठोगे और वर्कशॉप अटेंड करोगे। तो मिलता हूं तुमसे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जाके सपोर्ट जरूर दिखाना। शुरू करते हैं। मैं गया नहीं हूं, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसमें फ्री वीडियोस भी हैं, जाके एक बार देख लेना ताकि तुम्हें एटलीस्ट पता लग जाए कि तुम कितने ऑसम फैमिली के मेंबर बनने वाले हो। अब शुरू करते हैं। सही बताऊं, ये डे वन है और इस वीडियो के साथ twenty days pledge चालू हो रहा है। अगर तुम मुझसे पूछना चाहो तो मैं तो ये मान के चलता हूं कि तुम सभी बहुत ऑसम हो और तुम्हारा कॉन्फिडेंस लेवल आज जब ये प्लेज चालू हो रहा है तो अलग ही दूसरे आसमान पे है, लाइक क्लाउड नाइन की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन कहीं एक ही चीज अगर तुम मिस आउट कर रहे हो ना, तो वो ये है कि हर एक चैप्टर करने के बाद कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा फिनिशिंग टच बाकी है। मैं तुम्हें वार्निंग दे दूं कि don't take this twenty days pledge as a revision series. जितनी मेहनत मैंने की है, बारह घंटे वो तुम खुद भी मेहनत करोगे तो सिमिलर काइंड ऑफ नोट्स तक पहुंचोगे। बस मैंने वो मेहनत तुम्हारी बचा ली है। शुरुआत से लेके आखिर तक मैं तुम्हारे साथ रहूंगा और इस कॉन्फिडेंस लेवल को जो तुम अपने अंदर रख के बैठे हो ना, मैं उसको सातवें आसमान पे पहुंचा दूंगा। बस एक ही चीज चाहता हूं, भरोसा रखना, इस जर्नी को एंड तक फॉलो करना एंड मेक श्योर जिस ऑर्डर में मैंने ये चैप्टर्स पढ़ाए हैं बस उस ऑर्डर में पढ़ लेना। तुम यार अलग ही लेवल पे हाई होगे और बोलोगे पढ़ के तो COMMERCE BABA से आए हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर से कचरा निकाल, गाड़ी वाला आया घर
मैं तुम्हें बहुत टेक्निकलिटी में नहीं लेके जाऊंगा इस पूरे वीडियो के अंदर, बट मैं एक बेसिक सी चीज बोलूंगा। आज मैं बहुत लाइट माहौल के साथ चालू कर रहा हूं और मैं यहां पे एक चीज और एक प्रण लेके आया हूं कि मैं तुम्हें बैलेंस शीट और पी एंड एल वगैरह पूरा याद करा के जाऊंगा। Not in one video but basically in two parts. लेकिन I can guarantee you, अगर तुमने मेरे साथ ये बैलेंस शीट याद कर ली, और बिलीव मी मैं भी तुम्हारे साथ याद करूंगा। देखो यार, एक तरफ से नहीं चलता है, टीचर वीचर जाए तेल लेने, तुम और मैं भाई भाई हुए यहाँ पे। अभी टीचर की बात चली नहीं रही है, ऑल रिस्पेक्ट टू टीचर्स, धन्य हो आप, लेकिन अभी तुम्हारा मेरा काम चल रहा है। मैं तुम्हें पढ़ाऊंगा, तुम बैलेंस शीट याद करोगे, मैं तुम्हारे साथ बैलेंस शीट याद करूंगा। जहां बैलेंस शीट याद हो गई, मैं तुम्हें पंद्रह के पंद्रह रेशियो जैसे हाथ पे याद करा दूंगा और तुम बोलोगे बाबा जी क्या चमत्कार हो गया है। तो देखो मेरे भाइयों, बैलेंस शीट याद करने का पहला सन्यासी रूल क्या है। अब बाबा जी है ना, थोड़ी उस टेक्निकलिटी में भी बात करेंगे। सिंपल सा रूल कहता है बैलेंस शीट को याद करने का कि बैलेंस शीट के होते हैं पांच पार्ट। ये जो मुट्ठी देख रहे हो बनाते हुए मेरे को, ये पांच पार्ट में बैलेंस शीट याद रखना है। तो अगर तुम्हें कोई एग्जाम हॉल में तुम बैठे हो और तुम्हें कोई ऐसा ऐसा करता दिख जाए तो गलत मीनिंग मत समझना, बोल समझ जाना कि बाबा जी से पढ़ के आया ये बंदा, ये बैलेंस शीट याद कर रहा है क्योंकि इसको रेशियोज करना है और शेयर्स करना है। तो भैया ये मुट्ठी बनाते हुए देख लेना बस, और कुछ नहीं चाहिए मेरे को। क्योंकि यहां पे मैं पहले पार्ट से जब चालू करूंगा ना, ये तो हेडिंग छोड़ दो, इक्विटी एंड लायबिलिटीज, गया तेल लेने, मैंने वही बोला है, मैं कहूंगा यहां से चालू करना है अपन को शेयर होल्डर्स फंड के साथ। तो मेरे भाइयों वो पांच पार्ट कौन से हैं, देखो यार, टोटल लायबिलिटीज के तीन पार्ट हैं। पहला हो गया शेयर कैपिटल, दूसरा हो गया नॉन करंट लायबिलिटीज, तीसरा हो गया करंट लायबिलिटीज। मुट्ठी बनाना है, रुक जाओ, जेब में रखने दो पेंसिल। हाँ, तो पहला हो गया शेयर कैपिटल, दूसरा हो गया नॉन करंट लायबिलिटीज, तीसरा हो गया करंट लायबिलिटीज, चौथा हो गया नॉन करंट एसेट्स, पांचवा हो गया करंट एसेट्स। मुट्ठी बना लो, मेरी उंगलियों पे ध्यान मत दो कि इतनी छोटी छोटी क्यों है, तुम समझ रहे हो ना कॉन्टेक्स्ट मेरा। मैं फिर से बोलूंगा, तुम्हें मेरे साथ याद करना है। Share capital, non current liability, current liability, non current assets, current assets, बन गई मुट्ठी पांच की। अब जहां तुमने ये पांच की मुट्ठी बना ली तो तुम्हें पता होना चाहिए कि पूरे बैलेंस शीट की दो हेडिंग होती है, क्योंकि तुम ग्यारहवीं कक्षा पढ़ के आ रहे हो तो तुम्हें यह पता है दो हेडिंग तो होता है, एक एसेट होता है, एक लायबिलिटी होता है। लेकिन अब twelfth वालों ने सोचा कि ये इलेवेंथ में पढ़ ही चुके हैं बेचारे, आ, वो भी कोविड वोविड टाइम से जस्ट पहले ही पढ़ के आए हैं, तो इनको थोड़ा हैरास किया जाए। मतलब तुमने एसेट्स और लायबिलिटीज पढ़ रखा है, ठीक है, assets equals to liabilities plus capital भी पढ़ रखा। भैया अकाउंटिंग इक्वेशन याद करो यार इलेवेंथ की, assets equals to liabilities plus capital, hmm liabilities plus capital, कैसे इन बच्चों की लाइफ नर्क बनाई जाए, कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा दया। एक काम करते हैं, let's call capital as equity. आय हाय हाय, बिल्कुल अलग ही चमत्कार हो जाएगा, मसाला हो जाएगा। तो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह जो हमारे यहाँ का है, हमारे भारत में चलता है, वो कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह ने बोल दिया। उन्नीस से उससे पहले कंपनीज एक्ट नाइनटीन फिफ्टी सिक्स हुआ करता था। खैर उसकी बात ही क्यों करें, क्योंकि कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह आ गया। उसने बोला कि भैया लायबिलिटीज दो प्रकार की होती हैं। पहली लायबिलिटी जो ओनर को बिलोंग करती है और दूसरी लायबिलिटी जो आउटसाइडर्स को बिलोंग करती है। मतलब एक बात समझो, तुम्हारे घर में रहने वाले भी लोग इंसान हैं और तुम्हारे घर से बाहर भी जो तुम लोग देखते हो सरप्राइजिंगली वो भी इंसान हैं। तो ये दोनों इंसान को डिफरेंशिएट करना जरूरी है। तो जो ऐसे ही बिजनेस के लिए भी है, बिजनेस के लिए घर वाला कौन हो गया? ओनर, क्योंकि उसने पैसा लगाया है। But business is a separate legal entity, ये तुम ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ चुके हो। तो बिजनेस अपने आप को सेपरेट लीगल एंटिटी मानता है। जैसे तुम अपने आप को बहुत कूल और महान मानते हो ना, ऐसी बिजनेस अपने आप को एक सेपरेट लीगल एंटिटी मानता है। तो बिजनेस हो गया। अब बिजनेस के सबसे क्लोजेस्ट कौन? ओनर हुआ। तो ओनर उसके लिए हो गया, ओनर से लिया हुआ पैसा इक्विटी बोलेगा वो, लाइक फैंसी लगना चाहिए। ओनर से लिया हुआ पैसा क्या कहलाएगा? इक्विटी कहलाएगा। तो ये इक्विटी हुआ। अब जितने भी आउटसाइडर से पैसा लो, चाहे छोटे लेवल पे लो, चाहे बड़े लेवल पे लो, चाहे छोटे वक्त के लिए लो, चाहे लंबे वक्त के लिए लो, that will be called as liabilities. बात खत्म। आय हाय क्या हेडिंग डाली है, ओनर से लिया हुआ पैसा कैपिटल नहीं कहला, नहीं, अगर तुमने कैपिटल बोल दिया you are not cool enough. तुम समझ रहे हो मेरी बात को? वो इलेवेंथ में अगर तुम कहते तो बहुत अच्छा लगता, but because you have to be the cool dude in the examination hall of term one of M C Qs of, तुम्हें क्या करना पड़ेगा? इक्विटी नाम देना पड़ेगा। You have to call it as equity not capital. होता वही है लेकिन नहीं इक्विटी। अब तुम्हारे घर का नाम पप्पू है, बाहर का आकाश है, बाहर कोई तुम्हें पप्पू चिल्लाते तो मजाक बन जाएगा कि नहीं? ऐसे ही मैं फिर से बोलूंगा, you don't have to call it as capital, you have to call it as equity. What is equity? Money invested by the owner into the business. तो बिजनेस किस कॉन्टेक्स्ट में देख रहा है? तू मेरा घर वाला, तू मेरा घर वाला, तू इक्विटी हुआ, तेरे से लिया हुआ पैसा इक्विटी। अच्छा तू बाहर वाला, तेरे से जो भी पैसा लिया है वो लायबिलिटीज है। चलो तो मैं अगर डिटेल में भी तुम्हें बता दूं तो part one of schedule three of the Companies Act two thousand thirteen ने ये पूरा आउटले दिया हुआ है। तो इक्विटी को उन्होंने बोला share holders fund, share hold करने वाले लोग जो फंड लगाते हैं। हिंदी अनुवाद करेंगे तुम और मैं कौन से टापर हैं बे, आराम से बात करें ना, बिल्कुल एकदम ग्राउंड लेवल पे आके। तो क्या होता है, कंपनी में एक बंदा इन्वेस्ट नहीं करता है, ठीक है, उसमें मल्टीपल लोग इन्वेस्ट करते हैं। कंपनी का मतलब ही होता है अगर प्राइवेट लिमिटेड हो तो दो सौ मेंबर, और अगर प्राइवेट लिमिटेड के बियॉन्ड हो तो दो सौ मेंबर से ज्यादा, यानी दो सौ ओनर से ज्यादा। तो दो सौ लोग ही अपने आप में हिस्सा बांटने लगते हैं कैपिटल का। देखो तुमने इलेवेंथ क्लास में कैपिटल क्यों पढ़ा था? क्योंकि वो सोल प्रोपराइटर था। तुम बात समझ रहे हो, वो अकेला इंसान था, अकाउंटिंग फॉर सोल प्रोप्राइटरशिप था। लेकिन यहां पे you are talking about companies जहां पे दो सौ, पांच सौ, हजार, डेढ़ लाख लोग तक पैसा लगाते हैं। तो इसलिए नाम दे दिया गया शेयर होल्डर्स फंड। वो लोग जो हिस्सा होल्ड करते हैं उनका पैसा। अब देखो भाई, जो शेयर होल्ड करते हैं बिजनेस में उनका पैसा, तुम भी वही हो, तुम्हारे बगल वाला जो देख रहा है मेरा वीडियो वो भी वही है, मैं भी वही हूं, हम सब कौन है जिन्होंने बिजनेस में पैसा लगा के रखा है, हाइपोथेटिकली मान लेते हैं। तो एक तो वो पैसा होगा जो हमने कैपिटल के तौर पे लगा के रखा है। अब क्योंकि तुमने अकेले नहीं लगाया, मैंने अकेले नहीं लगाया, सामने वाला तुम्हारे बगल में बैठा हुआ दोस्त जो देख रहा है उसने अकेले नहीं लगाया, हम सबने मिलकर लगाया हुआ है। तो जो भी हम सबने मिलकर लगाया है वो हिस्सा हिस्सा कहलाए कि नहीं।
टिफिन खा लो, टिफिन शेयर कर लो, शेयर नाम यूज करने लगते हैं ना, यहां पे भी उतनी लोकली यूज किया गया है कि जो कैपिटल है वो शेयर्ड है, यानी it's not about just one person जिसने पैसा लगाया है, ये कैपिटल में बहुत सारे लोगों ने पैसा लगाया हुआ है, किन्होंने, जिनने बिजनेस में शेयर होल्ड करके रखा है। तो फिर से इक्विटी एंड लायबिलिटीज, पहली heading share holders fund, share holders fund की भी अलग अलग पार्ट। शेयर कैपिटल का मतलब जो एक्चुअल रॉ कैपिटल तुमने बिजनेस में लगाई है, बिजनेस को दी है ना। ये तो पहला पॉइंट हो गया। अब ये रिजर्व्स एंड सरप्लस क्या बोलता है? कंपनीज एक्ट साफ साफ ये कहता है कि कैपिटल को मत छेड़ो, जो ओनर ने कैपिटल लगा दी है उसको सेपरेटली रखो, और जो बिजनेस प्रॉफिट्स अर्न करता है, यहां पे मेरी बात ध्यान से सुन लेना वरना तुम मुझे अकाउंटिंग रेशियो में डांटोगे, बाबूजी आपने ये बात तो समझाई नहीं थी, क्योंकि मैं वहां पे अलग से नहीं बताने वाला हूं। तुम्हें तुम्हारा टाइम काटना है ना, यही टाइम कटता है जब इंसान स्ट्रैटेजी से पढ़ाता है। मैं तुम्हें इस चैप्टर को लेके पूरा रेशियो से जोड़ने वाला हूं, तो ध्यान से सुनो। रिजर्व्स एंड सरप्लस क्या बोलता है? आप as a companies act two thousand thirteen के अंदर अगर देखो तो कैपिटल को सेपरेटली शो करना है, और जो भी बिजनेस प्रॉफिट अर्न करता है आफ्टर डिस्ट्रीब्यूटिंग एज डिविडेंड, आपके जितने भी कंपनी में होल्डर हैं, शेयर होल्डर हैं, उनको भी तो प्रॉफिट बांटोगे, उसके बाद भी जो बच जाता है उसको आप किसके अंदर रखते हो? रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर। इलेवेंथ में याद करो तुम कैपिटल में जोड़ देते थे, प्रॉफिट होता था तो लॉस होता था तो माइनस कर देते थे। यहां पे ऐसा नहीं होगा, यहां पे तुम्हें जो प्रॉफिट होगा वो रिजर्व्स एंड सरप्लस में डालना है। हाथ तेज दिमाग के, मुझे मालूम है तुम लॉस के बारे में सोच रहे होगे, अभी निकाल दो लॉस को, अभी याद नहीं रखना है। Just remember about the profits, what you have to do. Profits को तुम क्या करोगे? रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर लिखोगे, whatever profit is left, जो बच गया प्रॉफिट रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर डाल दो। तो भैया मैंने तुम्हें सबसे पहले समझाना चालू किया इक्विटी। इक्विटी में मैंने क्या बोला भैया, शेयर होल्डर्स फंड आता है। शेयर होल्डर्स फंड के अंदर क्या आता है? एक तो शेयर कैपिटल, क्योंकि कैपिटल को सेपरेटली दिखाते हैं, जो भी बिजनेस प्रॉफिट अर्न करता है वो कहां दिखाया जाता है? रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर दिखाया जाता है। ये दो पार्ट्स हो गए इक्विटी के अंदर ही अंदर। इक्विटी का एक और नाम share holders fund, share holders fund के अंदर शेयर कैपिटल और रिजर्व्स एंड सरप्लस। क्या money received against share warrant याद रखना है? बिल्कुल भी याद नहीं रखना है। Money received against share warrant एक ऐसा टॉपिक है जो आउट ऑफ the syllabus है, तुम्हें इसके बारे में सोचना भी नहीं है। Money received against share warrant का मतलब अगर तुम जानना चाहते हो, क्योंकि तुम बाबा जी से पढ़ रहे हो, तो कुछ नहीं होता है। अगर हमें शॉर्ट टर्म के लिए पैसा चाहिए होता है तो हम शेयर्स को एज अ वारंट इशू कर देते हैं, उसके बदले हमें कुछ टाइम के लिए पैसा मिल जाता है, हम फिर तुरंत पैसा वापस करके अपने शेयर्स वापस ले लेते हैं। वो एक तरह से गिरवी रखना हो गया अगर कंपनी को शॉर्ट टर्म पैसे की जरूरत है तो। अच्छा, फिर आता है share application money pending allotment. अब तुम मुझसे पूछोगे बाबा जी ये भी समझा दो, लेकिन ये भी आउट ऑफ सिलेबस है, बट फिर भी सुन लो। क्या होता है, कंपनी मार्केट में पब्लिक से पैसा मांगने जाती है। अब मान लो मार्च इकतीस आने वाला है, थर्टी फर्स्ट मार्च आने वाला है। अब तुम और मैं मिलके, यार you and में मैं me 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 bro code bro code चल रहा था, तुम और मैं कंपनी है, याद रखना। अब तुम और मैं मिला के, और भी बहुत सारे मेंबर्स हैं, बट अभी तुम और मैं अपनी बात करते हैं, तो तुम और मैं मिला के मार्केट में निकले पैसा मांगने। अब अपन ने मार्च पच्चीस को पैसा मांगा यार, मार्च पच्चीस को अपन ने बोला, बढ़िया एकदम अनाउंसमेंट किया, एकदम इश्तेहार निकला टाइम्स ऑफ इंडिया में, टॉय टॉय में, टॉय टॉय, उसमें अच्छा इश्तेहार निकला था, उसमें अपन ने देखा, बोला कि भाई ये हमारी कंपनी है, अगर आप चाहो तो इसमें अप्लाई कर सकते हो पैसे के लिए। लोग बिल्कुल बवर हो गए, बोले अरे भाई क्या कंपनी है, हम तो पैसा लगाएंगे। तो लोगों ने क्या किया, एप्लीकेशन फॉर्म भर के हमें भेजना चालू किया, उसके साथ कुछ स्टार्टिंग का पैसा भेजा जाता है। तो लोगों ने अपनी कंपनी में, अपनी कंपनी में, तुम्हारी मेरी कंपनी में अप्लाई करना चालू कर दिया।
अब हुआ क्या, मार्च इकतीस आ गया, ACCOUNTS क्लोजिंग आ गया। मार्च इकतीस को तुम्हें एनी how accounts को क्लोज करना पड़ता है, उसके लिए तुम्हारे पास कोई सेकंड थॉट हो ही नहीं सकता, तुम्हें करना है। लेकिन अब हुआ क्या है, तुम लोगों का पैसा लेके बैठ चुके हो, तुम समझ रहे हो, एप्लीकेशन का पैसा तुम्हारी जेब में आ चुका है, मेरी जेब में आ चुका है। हम टेंशन में बैठे क्या करें, क्योंकि अभी तक हमने लोगों को बोल तो दिया कि अप्लाई कर दो, लेकिन लोगों को हिस्सा अलॉट नहीं किया है। मैंने तुम्हें पढ़ाया था ना शेयर होल्डर्स, तुम्हें उनको शेयर होल्डर बनाना पड़ेगा। पब्लिक इन्वेस्टमेंट आ रहा है भाई, याद रखना, आम जनता तुम्हारे और हमारे बिजनेस में पैसा लगा रही है, तो जब लोग पैसा लगाएंगे हमारे बिजनेस में तो बदले में हमें उनको बिजनेस का एक शेयर, एक हिस्सा देना पड़ेगा। तभी तुमने प्राइवेट लिमिटेड सुनी होगी कंपनी और पब्लिक लिमिटेड सुनी होगी। प्राइवेट लिमिटेड जिसमें दो सौ से कम लोग रहते हैं, बिल्कुल प्राइवेटली काम करते हैं। पब्लिक लिमिटेड कंपनी का मतलब सरकारी कंपनी नहीं है, वो पब्लिक सेक्टर होता है, पब्लिक कंपनी नहीं होती है। पब्लिक कंपनी का मतलब जिसमें आम इंसान पैसा लगा सकता है, टाटा मोटर्स, इन्फोसिस, बिरला वगैरह, रिलायंस वगैरह, ठीक है, ये पब्लिक लिमिटेड कंपनी होती है। तो लोगों ने पैसा लगाया। अब हुआ क्या, लोगों ने अप्लाई तो कर दिया लेकिन हम उन्हें हिस्सा अलॉट नहीं कर पाए अभी, तुम समझ रहे हो, अप्लाई करके छोड़ दिया। जैसे स्कूल में तुमने अप्लाई कर दिया, स्कूल में अभी एडमिशन हुआ कि नहीं हुआ ये अभी कंफर्मिटी नहीं आई, ऐसे ही लोगों ने तुम्हारे पास पैसा लगा दिया है लेकिन कंफर्मिटी है ही नहीं लोगों के पास के जो अपन ने उनसे पैसा लिया है उसके बदले उनको शेयर हिस्सा अलॉट किया या नहीं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में इकतीस मार्च को जब हम पूरी बैलेंस शीट बनाएंगे तो हम लिखेंगे हाँ भैया हमने एप्लीकेशन मनी ले लिया है, शेयर एप्लीकेशन मनी है हमारे पास, लेकिन ये पेंडिंग अलॉटमेंट है। पेंडिंग अलॉटमेंट का मतलब अभी तक हमने हिस्सा उनको अलॉट नहीं किया है जिन लोगों ने भी हमारे बिजनेस में पैसा लगाया है, इसलिए हम उसे, क्योंकि शेयर कैपिटल का पार्ट ही नहीं दिखा सकते। शेयर कैपिटल का पार्ट क्या हुआ, वो हमारी कंपनी के शेयर होल्डर हैं, वो तो हम बता नहीं सकते ना, क्योंकि अभी तक तो सिर्फ एप्लीकेशन का पैसा लिया है। तो फिर क्या बताएं, तो हम बोलेंगे ये शेयर एप्लीकेशंस हैं जिन पे अभी अलॉटमेंट देना पेंडिंग है, हम इनको शेयर अलॉट करेंगे, आगे का पैसा मंगवाएंगे, तब जाके ये हमारे शेयर होल्डर बनेंगे, तब इनका पैसा शेयर कैपिटल में दिखेगा। तब तक के लिए इनको काला पानी की कैद हो गई है। मुझे जज मत करना अभी, जब मैं ये पूरा बता दूं तो फिर मैं तुम्हें पूरा याद दिलाऊंगा कि क्या क्या तुम्हें याद रखना है। अभी बस सुन लो। तीसरे नंबर पे आती है नॉन करंट लायबिलिटीज। कहने को तो दूसरे पे आना चाहिए क्योंकि share application money pending allotment तो सिलेबस में है ही नहीं ना, इसलिए मैं कह रहा हूं जज मत करना। तो भाई नॉन करंट लायबिलिटीज क्या है, देखो यार, पहले नंबर पे शेयर होल्डर्स फंड ही क्यों आया तुम्हें यह सवाल उठता होगा, और दूसरे नंबर पे ही नॉन करंट लायबिलिटीज क्यों आई, ये भी तुम्हारे दिमाग में सवाल उठना चाहिए। क्योंकि अगर ये कोर कॉन्सेप्ट हो गए ना, जो यहां तक वीडियो छोड़ के जा चुका है, आइदर वो बहुत पहले बहुत अच्छे से पढ़ चुका है या फिर उसकी कैपेसिटी नहीं है ये चीजें इन करने की। देखो मेरे भाइयों, मैं तुम्हें बोर नहीं करना चाहता, लेकिन मैं ये चीज जानता हूं जिसको ये बैलेंस शीट और आगे जो मैं पी एंड एल बनाने वाला हूं उससे तुम्हें रेशियोज करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अलग से। प्रैक्टिकल्स तुम्हें ऐसे चुटकियों में बनेंगे, शेयर्स चैप्टर तुम्हें एवं ही बनेगा कौड़ियों के भाव, तो मैं क्यों छोड़ूं, तुम समझ रहे हो। P and L appropriation guarantee वो सब इसके अंदर है, तभी तो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, वरना मेरे को कौन सा अच्छा दही बड़े मिल रहे हैं जो मैं इतनी प्रैक्टिस करूं या मेहनत करूं तुम्हारे साथ, ये नोट्स बनाऊं। ध्यान से सुनो, इसलिए मैं कह रहा हूं तुम्हें ज्यादा नहीं पढ़ना पड़ेगा इसके बाद। यहां पे बोल दिया गया नॉन करंट लायबिलिटीज तीसरे नंबर पे, share application money pending allotment अगर हटा दूं तो ये दूसरे नंबर पे ही आता है। तो let's discuss के शेयर होल्डर्स फंड सबसे ऊपर क्यों है, लॉजिक क्या है इसका। शेयर होल्डर्स फंड वो पैसा है जो कभी भी वापस नहीं किया जाता, कंपनी की लाइफ तक साथ में रहता है। मतलब जब तक कंपनी चलेगी तब तक शेयर होल्डर्स फंड का पैसा कंपनी के पास ही रहेगा। हाँ, कभी बिजनेस रैप अप करेंगे और बिजनेस के पास पैसा बच गया तो शेयर होल्डर्स फंड का पैसा वापस कर देंगे, वरना वो पैसा वापस भी नहीं किया जाता। Because as an owner, अगर तुम और मैं मिलके ओनर हैं तो हमारी लायबिलिटी बनती है up to the amount invested into the business. हमने जितना पैसा बिजनेस में लगाया है वो हमारी लायबिलिटी बनी है बिजनेस के लिए, हमारा एक तरीके से जिम्मेदारी है बिजनेस के लिए। तो अगर बिजनेस डूबता भी है तो जो हमारा पैसा डूबेगा वो उतना ही डूबेगा जितना हमने बिजनेस में लगा के रखा है, लेकिन डूबेगा, ये चीज ध्यान रखना। तो शेयर होल्डर्स फंड का वो पैसा है जो कभी भी वापस नहीं किया जाता throughout the life span of the business. सौ साल चलेगा तो वो सौ साल तुम्हारा पैसा लगा ही रहेगा, तुम उसे निकाल नहीं सकते हो। अब अगर पब्लिक हो, आम जनता, मैं तुम्हारी और मेरी बात करता हूँ, we were the owners of the business ना, पब्लिक पब्लिक ने लगाया तो वो एक दूसरे को बेच के हाँ उधारी उधारी पटा सकते हैं। लाइक नॉर्मल पब्लिक है ना, ले तू मेरा शेयर खरीद ले, बदले मेरे को पैसा मिल जाएगा, वो चल सकता है। But being the core owners, directors of the business, हमारा पैसा एंडलेस टाइम तक लगा रहता है जब तक बिजनेस चलता रहता है। इवन पब्लिक का भी लगा ही रहता है, वो एक दूसरे को बेच सकते हैं, बिजनेस को वापस नहीं कर सकते वो पैसा। I hope ये चीज तुम्हें समझ में आई होगी। नाउ तो शेयर होल्डर्स फंड वो पैसा हो गया जो बिजनेस को कभी किसी भी शेयर होल्डर को वापस नहीं करना पड़ता है। ये है, once you have invested money into the business that will remain business uh, that will remain with the business throughout its life span. ये तो पहली चीज हो गई। नॉन करंट लायबिलिटीज का क्या सीन है? अब ये वो पैसा है जो बिजनेस के पास कहने को तो रहेगा, पच्चीस साल तीस साल रह सकता है, चालीस साल भी रह सकता है, लेकिन उतने टाइम बाद बिजनेस को वापस करना पड़ेगा। ये नॉन करंट लायबिलिटीज हैं। अब तुम मुझसे पूछोगे बाबा जी नॉन करंट लायबिलिटीज को थोड़ा सा डिटेल में बता दो, तो भैया नॉन करंट लायबिलिटीज वो लायबिलिटीज हैं जो कि ऑपरेटिंग साइकिल के बियॉन्ड चली जाती हैं। अब तुम मुझसे पूछोगे ऑपरेटिंग साइकिल क्या है, तो वो भी सुन लो। जो हमारा बिजनेस प्रोडक्शन चालू करता है तो वो एक टाइम तक प्रोडक्शन कंटिन्यू करता है। अब वो कंटिन्यू हो सकता है एक साल, जो फाइनेंशियल ईयर या फिस्कल ईयर तुमने सुना हुआ है, वो कंटिन्यू कर सकता है अठारह महीने, that means एक साल छह महीने। वो कंटिन्यू कर सकता है चौबीस महीने तक, मतलब दो साल तक प्रोडक्शन लगातार चलता चला जा रहा है। तो जितने टाइम तक बिजनेस का एक प्रोडक्शन साइकिल चलता है उसी को बिजनेस बोलता है ऑपरेटिंग साइकिल। तो अगर कोई लायबिलिटी आपको पे ऑफ करनी है being a business beyond the operating cycle, like मान लो मेरी बारह महीने की ऑपरेटिंग साइकिल है, ठीक है, अब मुझे बारह महीने बाद कोई लायबिलिटी पे आउट करनी है, तो वो मेरी लायबिलिटी नॉन करंट है, because operating cycle के अंदर ना पड़ के वो ऑपरेटिंग साइकिल से बाहर पड़ रही है। चलो मान लेते हैं मेरी ऑपरेटिंग साइकिल अठारह महीने की है, anything that I have to pay beyond eighteen months, अठारह महीने बाद पे करना पड़ेगा, वो भी नॉन करंट लायबिलिटी है। अगर मेरी ऑपरेटिंग साइकिल चौबीस महीने की है तो कोई चीज अगर मुझे चौबीस महीने बाद पे आउट करनी है तो वो मेरे लिए नॉन करंट लायबिलिटी होगी। अच्छा, चौबीस महीने के अंदर पे करनी होगी तो वो करंट लायबिलिटी हो जाएगी, सिंपल है। लेकिन हाँ, मिनिमम कितने को आप लेके चलते हो, तो मिनिमम बारह महीने को लेके चलते हो। So any liability that you are paying off within twelve month automatically becomes a current liability, and outside twelve month अगर नॉर्मली देखा जाए तो तो वो नॉन करंट लायबिलिटी होती है।
I know मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा चीजें बता दी हैं। एक गहरी सांस लो मेरे साथ और बहुत आराम आराम से सुनो, क्योंकि ये तुम्हारा मेरा पर्सनल कॉन्वर्सेशन है। यहां गिव अप करना मतलब boards को गिव अप करना, जो कि मैं नहीं चाहता कि तुम करो। तो आराम से गहरी सांस लो और एक बार जो मैं बोलना चाह रहा हूं मेरे साथ पार्टिसिपेट करो। ऑपरेटिंग साइकिल क्या है? जब एक बिजनेस अपना प्रोडक्शन कंटिन्यू करता है एक सर्टेन टाइम स्पैन तक, उसको ऑपरेटिंग साइकिल बोलते हैं। तुम लोगों ने गलती क्या करी है? तुम लोगों ने जनरली समझा है अच्छा करंट लायबिलिटी का मतलब जो साल के अंदर अंदर पे कर दो, एक साल के अंदर अंदर, जो कि सर्टेन लेवल तक तुम सही हो। नॉन करंट लायबिलिटी क्या? Non current liability is that liability that goes beyond a period of one year. एक साल बाद जिसको पे करना होता है वो नॉन करंट लायबिलिटी है। तुम वहां पे भी गलत नहीं हो। एक साल के कॉन्टेक्स्ट में यहां पे जो तुमने कॉन्सेप्ट बनाया था बचपन से लेके आज तक, मतलब जब से तुमने ग्यारहवीं चालू की थी, तुम बिल्कुल सही हो उस कॉन्टेक्स्ट में, मैं बिल्कुल नहीं छेड़ूंगा। लेकिन क्या हो अगर उसी ऑपरेटिंग साइकिल को बढ़ा के मैं अठारह महीने कर दूं, मैं बोलूं चलो ऑपरेटिंग साइकिल अठारह मंथ की है, एंड अगर मैंने कोई लायबिलिटी फोर्टीन्थ मंथ में पे कर दी तो वो करंट है या नॉन करंट है, तुम्हारे कॉन्सेप्ट्स वहां हिल जाएंगे। तो अगर क्वेश्चन में लिखा आ जाए operating cycle is of eighteen month and I have repaid a liability within fourteen month, तो वो भी करंट लायबिलिटी है। अब समझ में आया? यही होता है थोड़ा पेशेंस लेवल रखने का और भाईचारा रखने का। मैं आगे बढ़ रहा हूं। से फॉर एन एग्जाम्पल मेरी ऑपरेटिंग साइकिल चौबीस मंथ की है, अगर मैंने कोई लायबिलिटी पे ऑफ करनी है ट्वेंटी फिफ्थ मंथ में जाके, तो वो मेरी लायबिलिटी हो जाएगी नॉन करंट लायबिलिटी। बट अगर मैंने कोई लायबिलिटी ट्वेंटी थर्ड मंथ में पे कर दी तो वो मेरी करंट लायबिलिटी होगी, because मेरी ऑपरेटिंग साइकिल चौबीस महीने की है। I hope अब तुम समझे होगे। और इसी कॉन्टेक्स्ट में करंट लायबिलिटी सबसे नीचे आती है, सबसे टॉप पे share holders fund, because we never have to pay off the share holders fund, हमें कभी पे आउट नहीं करना पड़ता है। Then non current liabilities, yes हमें पे आउट करना पड़ता है, बट समटाइम्स दस साल बाद, पंद्रह साल बाद, बीस साल बाद, पच्चीस साल बाद। एंड लास्टली आता है करंट लायबिलिटीज, because उसको विद इन वन ईयर या with in the operating cycle हमें पे करना पड़ता है। जनरली प्लीज याद रखना कि any liability that have to be paid off within the operating cycle is current liability. Current current liability वही होगी जो ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर पे आउट कर दी। नॉन करंट लायबिलिटी वो है जो बियॉन्ड ऑपरेटिंग साइकिल चली जाती है। प्लीज फाइनेंशियल ईयर से रिलेट करके मत आंसर लिखना, mcq में गलत कर दोगे। हाँ मेरे ज्ञानवर्धक लोगों जो यहां तक आ गए हो ना, और ऑलमोस्ट सारे थ्योरी और कॉन्सेप्ट्स के आंसर यहां तक जो याद कर सकते हो, एक लास्ट चीज और सुन लो जो तुम्हें कोई नहीं बताएगा, एक छोटू सा फैक्ट है, I hope तुम्हें पता हो तो मुझे भी दिल से अच्छा लगेगा कि तुमने अच्छी पढ़ाई की है, and you should praise that teacher जिसने तुम्हें ये बताया हो कि ऑपरेटिंग साइकिल पहली चीज तो शेड्यूल थ्री में आती है, बट चमत्कार ये नहीं है जो हम बोलते हैं ना कि ऑपरेटिंग साइकिल बारह महीने के अंदर कोई भी आपने लायबिलिटी पे कर दी तो उसको आप करंट बोलोगे। ये तुमने काफ़ी सारे गेस पेपर्स या sample papers, not guess paper, guess paper तो भाई बनाता है तुम्हारा, सैम्पल पेपर्स में तुमने देखा होगा काफ़ी जगह लिखा हुआ है कि बारह महीने के अंदर पे कर दिया तो वो करंट लायबिलिटी हुई या वो करंट एसेट है बारह महीने के अंदर। तो schedule three of the companies act है, ये बताता है सारी ऑपरेटिंग साइकिल के बारे में। लेकिन आपके twelfth के लिए ये अज्यूम किया गया है कि अगर ऑपरेटिंग साइकिल क्लियर नहीं है क्वेश्चन में तो बारह महीने को अज्यूम किया जाता है कि बारह महीने की ऑपरेटिंग साइकिल है। तभी जो तुम आंसर देखते हो ना कि आठ महीने में पे ऑफ कर दिया तो क्या हुआ, तो वो बारह महीने की ऑपरेटिंग साइकिल बाय डिफॉल्ट लेके चलते हैं, इसलिए वो करंट लायबिलिटी हो जाती है। तो if question is not clear about operating cycle, twelve month की ऑपरेटिंग साइकिल को कंसिडर किया जाता है। ये फैक्ट ध्यान में रखना और ये चीज अज्यूम की जाती है। This is not a factual thing, this is nothing somewhere written, this is an assumption taken. If nothing is clear, twelve month will be the operating cycle. Thank you so much, तुमने यहां तक मेरी बात सुनी। तो चलो यार आगे बढ़ते हैं। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का मतलब क्या होता है? लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स वो पैसा होता है जो आपने मार्केट से बहुत लंबे वक्त के लिए उठा रखा है। ना ये बैंक लोन हो सकता है जो आपने पांच दस साल के लिए लेके रखा हो, या डिबेंचर्स हो सकते हैं। डिबेंचर कुछ नहीं होता, it is a loan taken from the public. Bank से लोन लोगे तो बैंक लोन कहलाएगा, और पब्लिक से, आम जनता से लोन लोगे तो that will be called as debentures. तो वो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स हो गई, लॉन्ग टर्म की उधारी हो गई, पांच दस पंद्रह पच्चीस साल में तुम्हें पे आउट करना है। Then come deferred tax liability. ये डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी हुआ क्या यार, चलो समझते हैं। डेफर्ड का मतलब लेट, टैक्स लायबिलिटी, ओ भैया अरे दिमाग पे जोर, देखो ज्यादा टेंशन मत लेना। टैक्स लायबिलिटी तो समझ रहे हो, लायबिलिटी है मतलब तुम्हें कुछ पे आउट करना है, ऐसा तो है नहीं कि तुम्हें मिल जाएगा। लायबिलिटी ऑलवेज मींस तुम्हारे ऊपर उधारी है और तुम्हें किसी और को पे करना है। तो चलो उसी कॉन्टेक्स्ट में समझते हैं। डेफर्ड का मतलब हो गया लेट। दो तरह की इनकम होती है तुम्हारी, एक होती है अकाउंटिंग इनकम जो तुमने साल भर में एक्चुअल में अर्न किया है, दूसरी होती है तुम्हारी टैक्सेबल इनकम। अब होता क्या है, जरा लॉजिक समझना। जनरली हर कंपनी क्या करती है, एडवांस टैक्स पे करती है। तो तुमने क्या किया, साल शुरू हुआ, ऑपरेटिंग साइकिल तुम्हारी शुरू हुई, बेसिकली ऑपरेटिंग साइकिल की शुरुआत में ही तुमने टैक्स भर दिया, टैक्स भरा गया। अब कैसे भरा, तुम्हारी इनकम तो हुई नहीं, तुमने प्रीवियस ईयर की अर्निंग्स को एंटिसिपेट करके टैक्सेबल इनकम अपनी निकाल के उस हिसाब से तुमने भर दिया। नहीं आया समझ में? जरा एक बार और सुनो जरा ध्यान से। हुआ क्या, टैक्सेबल इनकम की कहानी बता रहा हूं मैं तुम्हें। तुमने क्या किया, सरकार बोलती है एडवांस टैक्स भरो, यानी तुम्हारी ऑपरेटिंग साइकिल आज अब भी इसी वक्त शुरू हो रही है। सरकार कह रही है तुम्हारी ऑपरेटिंग साइकिल अठारह महीने चलेगी ना, कोई बात नहीं, अठारह महीने का एडवांस टैक्स यहां रखो, यहां इधर इधर चाहिए हमें, अब भी के अब भी एडवांस चाहिए वो भी। तुमने बोला भाई कोई निकालने का जरिया तो दो। सरकार ने बोला पिछले साल कितना मुनाफा कमाया था, तुमने कहा पांच लाख, बाबू जी मुट्ठी सिखाई है वही याद है। तो भैया तुमने पांच लाख रुपए के हिसाब से पिछले साल जो टैक्स भरा था, इस बार भी एंटिसिपेट उतना ही करो, पांच लाख के अंदाजा लगा के भर दो, ज्यादा कितने ही कर लो, पांच करोड़ तो कमा नहीं लोगे, पांच लाख कमा रहे हो, सुपरमैन थोड़ा ना, फिजेट स्पिनर थोड़ा ना बेच रहे हो। तो तुमने क्या किया, पिछले साल का पांच लाख था उसी को एंटिसिपेट करते हुए इस साल भी एडवांस जब भरा, पिछले साल का एक्चुअल प्रॉफिट पांच लाख था, ठीक है, उसी को एंटिसिपेट करते हुए इस साल में तुमने एडवांस टैक्स भर दिया पांच लाख, ये तुम्हारी टैक्सेबल इनकम हो गई। अब जब साल एंड हुआ, तुम्हारी ऑपरेटिंग साइकिल एंड हुई, तो भैया तुम्हारा मुनाफा निकल के आया छह लाख। पहले तो बधाई हो, अच्छा खासा मुनाफा कमा रहे, थोड़ा बहुत अपने पास भी भेज देना, अपन को बहुत जरूरत है, आ, अपन बुरा नहीं मानेंगे। तो तुमने क्या करा, जो एडिशनल तुमने प्रॉफिट कमाया छह लाख, तुम चिंता में पड़ गए, चिंतामणि बन गए तुम। क्योंकि हुआ क्या, तुम्हें एक बात समझ में आ गई, तुम छह लाख रुपए कमा के बैठे हो और टैक्स तो तुमने पांच लाख के हिसाब से भरा है। अब तो कोई चमत्कारी बाबा तो थे नहीं कि तुम्हें साल की शुरुआत में पता होता कि तुम छह लाख रुपए कमाने वाले हो, वरना तुम ज्यादा टैक्स भरते। सरकारी लगी हुई थी एडवांस टैक्स भरो एडवांस टैक्स भरो, तो तुमने अंदाजन भर दिया पांच लाख के हिसाब से, टैक्सेबल इनकम के हिसाब से। अब तुम्हारी अकाउंटिंग इनकम साल के एंड में जाके हो गई छह लाख रुपए। अब भैया साल का एंड चल रहा है, ऑडिटिंग चल रही है, सब चल रही है, तुम अभी जाके एकदम से भर के थोड़ा ना होगे टैक्स। सरकार बोलती है चिल मारो, नया ऑपरेटिंग साइकिल चालू होगा ना, फिर से एडवांस टैक्स भरोगे ना, उसी के साथ पिछले साल का जो बचा कुचा है वो भी भिजवा देना, पेटी के साथ मिठाई के साथ। सरकार is chill, don't worry about that. उस कॉन्टेक्स्ट में क्या करें, अभी तो बैलेंस शीट क्लोज करनी है ना, अभी तो ये दिखाना है कि हमारे ऊपर लायबिलिटी रह गई। इस ऑपरेटिंग साइकिल से अगले ऑपरेटिंग साइकिल में जा रही है तो ऑटोमेटिकली नॉन करंट हो गई, क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल के बीच जंप जो होती है वो नॉन करंट होती है, ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर हो जाती तो करंट हो जाती है, हाँ, लेकिन ये दूसरी ऑपरेटिंग साइकिल में लेके जा रहे हो तो तुम क्या हो गई, नॉन करंट हो गई। सो, इस कॉन्टेक्स्ट में बोला जाता है डेफर्ड, मतलब अब ये लेट टैक्स भरेंगे हम, लायबिलिटी है हमारे ऊपर, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी। और नॉन करंट क्यों है? Because एक ऑपरेटिंग साइकिल का जो बचा हुआ टैक्स का पैसा है जो आपको पे आउट करना है वो अगली ऑपरेटिंग साइकिल में जा रहा है। बधाई हो मेरे मुन्ना, जो कभी समझ में नहीं आया वो अभी आ गया। आगे बढ़ूं जरा, यहाँ पे देखिए लॉन्ग टर्म प्रोविजन लिखा हुआ है। अब तुम पूछोगे बाबा जी जे भी जरा ईजिली समझा दो, क्या होता है बेटा, ध्यान से सुनो। हमें फ्यूचर में बहुत सारी लायबिलिटी पे ऑफ करनी पड़ती है, एक या दो नहीं होती है ना, ऐसे बहुत सारी चीजें जो हमें पे आउट करनी है। एकदम चमत्कारी जमीन से उखड़ के पैसा थोड़ा ना आ जाएगा, तांबे में रखा हुआ कि ले लो किसी को दे दो, नहीं। When you have to pay future liabilities, maybe five years ten years down the lane, दस साल बाद किसी को पैसा देना है तो हम उसके लिए थोड़ा थोड़ा पैसा अभी से जोड़ना चालू करते हैं। और वो जो थोड़ा थोड़ा पैसा अभी से जोड़ना चालू करते हैं, कहीं तो रखोगे, गुल्लक वुल्लक तो होगी कहीं पे, जो लायबिलिटीज पे ऑफ करनी है उनको। और ये लायबिलिटीज सर्टेन लायबिलिटीज हैं जो तुम्हें पता है कि तुम्हें फ्यूचर में पे आउट करनी है, तो उसके लिए जो पैसा जमा होता है ना वो यहाँ पे जमा होता है लॉन्ग टर्म प्रोविजन में। प्रोविजन मतलब एक प्रोविजन बना के रख दिया, जब भी लायबिलिटी पे आउट करनी होगी इसमें से पैसा निकालेंगे और पे आउट कर देंगे, तो ये अलग से पैसा जमा हो रही है, जरा ध्यान रखना कब कृपया करके इसको। और बाकी अन्य तो तुम जानते ही हो, अदर्स वाला, me with five other friends enjoying in the rainfall वाला। तो अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज क्या कहती हैं, ये अन्य और भी लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है, अगर कछु छूट जाए जिन तीनों में तो जा में डाल दियो, उससे ज्यादा कछु नहीं कह रहे हैं। तो मेरी आंखों में देख के बात करो जरा, क्योंकि मेरे को तुमसे पर्सनली बात करनी है, इधर उधर देखना बंद कर दो। अगर मैं तुम्हारी आंखों में देख के बात कर सकता हूं तो तुम भी यहाँ पे देख सकते हो। सबसे पहली हेडिंग पढ़ी थी अपन ने, आ, आ, आ सॉरी सबसे पहली हेडिंग पढ़ी थी अपन ने इक्विटी एंड लायबिलिटीज। इक्विटी मतलब ओनर से लिया हुआ पैसा और बाकी मोहल्ले से जो पैसा लिया वो लायबिलिटीज कहलाया। तो इक्विटी तो बन गया share holders fund. Share holders fund के अंदर दो चीजें पढ़ाई मैंने तुम्हें, पहला था शेयर कैपिटल और दूसरा था reserves and surplus. Reserves and surplus क्यों बनाना पड़ा? क्योंकि प्रॉफिट कैपिटल में ऐड नहीं होता, कैपिटल सिर्फ शेयर कैपिटल नाम से कहलाती है, तो बाकी का प्रॉफिट कहां जाएगा? रिजर्व्स एंड सरप्लस में। रिजर्व का मतलब जो पैसा रिजर्व में है, सरप्लस जो एडिशनल बच गया है, दोनों में कोई अंतर नहीं होता, बस चिल मारो रख लो, ठीक है। रिजर्व का मतलब जो एक रिजर्व नाम से बना के रख दिया, और सरप्लस मतलब इसका पता नहीं है क्या करें, क्या जो हो गया है क्या करें इसका, वो वाला सरप्लस में कहलाता है। रिजर्व मतलब हाँ कोई कोई मीनिंग दे दिया है उसको, कोई नाम दे दिया है। तो चलो ये दो तो हो गया।
तो equity and liabilities major heading, उसके अंदर पहली heading share holders fund. Share holders fund के दो पार्ट, शेयर कैपिटल और रिजर्व्स एंड सरप्लस। अच्छा, मैं तीसरा क्यों नहीं बात कर रहा, money received against share warrant, क्योंकि वो आउट ऑफ सिलेबस है। उसके बाद वैसे सेकंड मैंने पढ़ाया तुम्हें share application money pending allotment after share holders fund, but वो भी आउट ऑफ सिलेबस है। तो let's cut down and come back to the first topic. पहली हेडिंग क्या थी? Equity and liabilities. आए है मजा आ गया। दूसरी थी, नहीं दूसरी क्यों थी, अब जरा ध्यान से सुनो, मैं यहाँ पे सीरियस होकर तुमसे बात कर रहा हूँ। पहली थी इक्विटी एंड लायबिलिटीज, उसके अंदर नंबर वन आया share holders fund. Share holders fund में सिर्फ दो चीजें याद रखोगे, sub points, share capital and reserves and surplus. मैं तुम्हें देख रहा हूं, अगर मैं पलके वैसे झपका दी, लेकिन अगर मैं पलके नहीं झपका रहा हूं तो मतलब मैं तुमसे बात कर रहा हूं। हाँ भैया तुमसे। तो शेयर होल्डर्स फंड के अंदर मैंने लिखा सॉरी शेयर कैपिटल और रिजर्व्स एंड सरप्लस। जब ये दोनों मैंने लिख दिया तो उसके बाद आती है सीधे नॉन करंट लायबिलिटी। वो दो चीजें जो भी मैंने बोली भूल जाना, आउट ऑफ सिलेबस हैं। तो non current liability, non current liability के अंदर चार चीजें पढ़ाई मैंने तुम्हें, चार चमत्कार। चार कौन कौन से थे? पहला था लॉन्ग टर्म बोरोइंग, दूसरा था डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज, तीसरा था लॉन्ग टर्म प्रोविजन, चौथा था फाइव अदर्स यानी other non current liabilities. Non current liabilities, other non current liabilities, नाम से याद रखियो मुन्ना, बहुत मारेंगे वरना हम तुम्हें। तो यहां तक मैंने तुम्हें याद करा दिया। अब जब बचता है तो बचता है करंट लायबिलिटी। मैं तुम्हें चीटिंग करा रहा हूँ थोड़ी सी, बट मन है भाई का तो कर लो यार थोड़ी सी चीटिंग। आ, जो अपनी लास्ट की करंट लायबिलिटीज है ना, उसके अंदर इसमें से उठ के जो नॉन करंट लायबिलिटीज हैं दो चीज़ें जाती हैं। पहला तुम्हारा जाता है आ, क्या बोलते हैं, short term provision. Long term provision क्या बन जाता है? Short term provision. और जो लॉन्ग टर्म बोरिंग है वो शॉर्ट टर्म बोरिंग बन जाती है। तो दो तो हो गए तुम्हारे, बाकी दो बचे वो अभी करवा देते। मैंने तुम्हें चीटिंग कराई, कराई क्या नहीं कराई? ये देखो शॉर्ट टर्म बोरिंग ले ली, लॉन्ग टर्म बोरिंग का करंट में कहा हो जाएगा शॉर्ट टर्म बोरिंग। और वैसे मैं अदर करंट लायबिलिटीज भी बता के कूल बन सकता था, शिट, बट ठीक है, other current liabilities, other non current liabilities का अदर करंट लायबिलिटीज हो जाएगा और शॉर्ट टर्म प्रोविजन। तो तीन तो तुम्हें याद है कि तुमने नॉन करंट लायबिलिटीज से ही सीखा है। क्यों मुन्ना, करना है रेशियोज में मेहनत करना चाहते हो का? हम का, काहे माथे पे लोड लेना भाई, don't take load on माथा, एटलीस्ट ऐसे गंजे हो जाओगे जैसे मैं हो रहा हूं अगर इतना लोड लोगे। चिल मारो, याद कर लो बैलेंस शीट एक बार हमारे साथ, अच्छा का अच्छा mcq सारा बनेगा, थ्योरी सारा बनेगा और फिर रेशियो सारा बनेगा। बिल्कुल प्लीज फोकस। तो भाई बचता है ट्रेड पेबल। अब मुन्ना तुम ये सोचोगे कि ट्रेड पेबल क्या है, तो ट्रेड का मतलब होता है व्यापार। व्यापार के अंदर जो भी तुम्हें पेमेंट करने पड़े फ्यूचर के साल, मतलब साल आइदर ट्वेल्व मंथ के अंदर और ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर, डजेंट मैटर, और ट्वेल्व मंथ अजम्पशन है और ऑपरेटिंग साइकिल एक्चुअल थिंग है, प्लीज ध्यान रखना। तो ट्रेड पेबल उसके अंदर अंदर तुम्हें पे करना है, वो ट्रेड पेबल कहलाते हैं। अब ट्रेड पेबल दो तरीके से हो सकते हैं, मैं इधर आ जाता हूं ताकि मैं तुम्हें समझा सकूं। ट्रेड पेबल दो तरीके से होते हैं, एक तो हो गया तुम्हारा क्रेडिटर्स और दूसरे हो गए तुम्हारे बी पी यानी बिल्स पेबल। दोनों में अंतर क्या है? अगर तुम्हारा कोई भाई है, प्रा है, एकदम बड़ी है, यो वाला फीलिंग वाला है, तो वो क्रेडिटर बन जाएगा, तुम उस पर कुछ ज्यादा लीगैलिटी वगैरह एग्रीमेंट वगैरह नहीं डालोगे। बिल्स पेबल में कुछ नहीं होता, आप हमारे कौन, हम आपके हैं कौन वाला सीन है। आप बिल फाड़ोगे उनके ऊपर, उनसे साइन करवाओगे और बिल अपने पास रख लोगे।
नहीं मैंने उल्टा बोल दिया, <laughs> माफी चाहूंगा। यहाँ पे आप किसी से खरीद रहे हो तो खरीदने के कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं। क्रेडिटर वो जो आपका प्रा है, जो आपका भाई है, यो वाला फीलिंग वाला है, तो आप उसको एवं ही पैसा दे सकते हो फ्यूचर में कभी भी। क्रेडिटर मतलब होता है this is a liability on you and you have to pay it in future. तो यहाँ पे क्या होगा, क्योंकि वो आपका दोस्त है, फ्रेंड है या नोन पर्सन है, वो क्रेडिटर की तरह काम चला लेगा, आप उसे क्रेडिटर बोल सकते हो एंड आप उसे फिर कभी भी पैसा दे सकते हो, कोई लीगैलिटी नहीं है, कोई एग्रीमेंट वगैरह नहीं है। तो क्रेडिटर बिल्कुल चिल वाइब है, इलेवंथ में पढ़ा होगा बट ठीक है, एक बार और बताने में क्या जाता है। सो क्रेडिटर वो है जिसको आपको पैसा पे आउट करना है बट कोई एग्रीमेंट काइंड ऑफ नहीं हुआ है। But when it comes to bills payable, bills payable में एक प्रॉपर एग्रीमेंट होगा, आपको एक बिल का पैसा पे आउट करना पड़ेगा, सामने वाला आपको एक बिल जनरेट करके देगा, आप उस बिल पे साइन करोगे और वो आपसे बिल वापस रख लेगा। एंड फ्यूचर तीन महीने के अंदर अंदर, विद इन थ्री मंथ्स और जो भी टाइम पीरियड एग्री हुआ होगा within the operating cycle obviously, within twelve month obviously, वो पैसा आपको उसको पे आउट करना पड़ेगा। तो टेक्निकलिटी का अंतर है, क्रेडिटर में कोई एग्रीमेंट नहीं होता, बिल्स पेबल में समझ गए तुम कैसा एग्रीमेंट होता है। और इन दोनों को मिला के क्या बन जाता है, ट्रेड पेबल बन जाता है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग का मतलब यही है, शॉर्ट टर्म लोन ले लिया बैंक से पांच छह आठ महीने के लिए। अदर करंट लायबिलिटीज में बाकी सारी चीजें आ जाती हैं, salary outstanding, wages outstanding, income received in advance वगैरह वगैरह, जो भी लायबिलिटी होगी, जो भी ऐसी उधारी है जो आपको बारह महीने के अंदर या ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर पे आउट करनी है, that will be other current liability. And last आता है शॉर्ट टर्म प्रोविजन, जैसे प्रोविजन फॉर बैड डेट वगैरह हो गया, या और कोई प्रोविजन बना लिया जो uh, एक साल के अंदर अंदर के लिए है, तो वो शॉर्ट टर्म प्रोविजन के अंदर आ जाता है। बस ये भी I hope तुम्हें याद हो गया होगा। तो मैंने यहाँ पे तुम्हें पूरी लायबिलिटीज मतलब सिखा दी है, जो भी इक्विटी एंड लायबिलिटीज होता है। एक बार आखिरी बार मेरी आंखों में देख लो और मेरे से एक लास्ट बार बात कर लो। मैंने तुम्हें ये पूरा सेगमेंट लायबिलिटीज का दो पार्ट में करवाया, एक पूरा इक्विटी का करवाया, दूसरा करवाया लायबिलिटीज का। इसी से पूरी हेडिंग बनी, पहली वाली हेडिंग बनी जिसका नाम कहलाया इक्विटी एंड लायबिलिटीज। फिर तो टोटल हो गया है, तुम देख ही रहे हो। इक्विटी एंड लायबिलिटीज के अंदर सबसे पहले इक्विटी का एक्सप्लेनेशन दिया, वो कहलाता है share holders fund. Share holders fund के दो पार्ट हैं, पहला हो गया शेयर कैपिटल, दूसरा हो गया रिजर्व एंड सरप्लस। तुम्हारे दिमाग में घूमने लगा, आय हाय प्रॉफिट को सेपरेटली लिखना पड़ता, बाबा जी ने बताया इसलिए रिजर्व एंड सरप्लस बनता है। रिजर्व मतलब किसी नाम से रखा होगा, सरप्लस मतलब जो बचा हुआ होगा। ठीक है, गुड यार, I am I am so happy कि तुम्हारी और मेरी वाइब मैच हो रही है और ये जरूरी है। Then comes equity and liabilities के बाद uh, लायबिलिटीज चालू हो जाती है। सबसे पहले आता है non current liabilities. Non current liabilities के अंदर मुन्ना चार चीजें अपन ने पढ़ी। पहला था अपना लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, दूसरा था डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, डेफर्ड का मतलब लेट होता है, ठीक है, और तुम्हें और टैक्स भरना है वो भी अगले ऑपरेटिंग साइकिल में। तीसरा था लॉन्ग टर्म प्रोविजंस और चौथा था other non current liabilities. Non current लिखना मत भूलना, वैसे तुम्हें लिखना नहीं पड़ेगा but still you should remember. And क्योंकि अपन ने शेयर होल्डर्स फंड कर लिया, अपन ने नॉन करंट लायबिलिटीज कर लिया, और सबसे लेटेस्ट होती है, जो लेटेस्ट होती है, बिल्कुल एकदम इमीडिएटली पे करना पड़ती है, वो होती है करंट लायबिलिटी। करंट लायबिलिटी में हो गई शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, उधर से उठा ली थी नॉन करंट से ही, Short term provision long वाले से उठा लिया था, अदर करंट लायबिलिटीज वहीं से उठा लिया था। एक चीज चेंज थी, ट्रेड पेबल। तो ट्रेड पेबल करंट लायबिलिटी होती है, व्यापार में जो पैसा तुम्हें फ्यूचर में पे करना है वो within the operating cycle obviously, और ट्वेल्व मंथ, समझ गए तुम, मतलब चिल वाइब है यहाँ पे भी। और ये जो होता है ना ट्रेड पेबल, ये दो पार्ट में होता है, या तो क्रेडिटर होगा या तो बिल्स पेबल होगा। अगर तुमने यहां तक मेरे से पढ़ लिया है ना, तो कल जब मैं तुम्हें एसेट्स करवाऊंगा तो तुम्हारी आत्मा है ना अंदर से जाग जाएगी, बोलोगे बाबा जी यही तो पढ़ना था, यही फील चाहिए था जो हमें कभी नहीं आ रहा था, हम सोच रहे थे कि हम कहां जा रहे हैं गलत। अगर तुमने ये कर लिया, खुदा कसम मैं बार बार कह रहा हूं, रेशियोज में मैं तुमसे बिल्कुल भी मेहनत नहीं करवाऊंगा, और तुम इतना मक्खन बनेगा ना रेशियोज, फिर तुम सोचोगे यार काश ऐसे ही पढ़ लेते, मजा ही आ जाता। लेकिन वो बाबा जी वाला फील कोई और लेके ही नहीं आ सकता है। तो तब तक के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद।